हेलो दोस्तों, welcome to study universe Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 29 अप्रैल 2019 और यह हमारी 140वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। दोस्तों, आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जो प्रीवियस डे का है, इसका आंसर आप टिक करके दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में कब विश्व बौद्धिक संपदा दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 26 अप्रैल। 26 अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस मनाया गया है। इस दिवस की स्थापना 2000 में विश्व बौद्धिक संपदा संगठन यानी WIFO द्वारा की गई थी। इसका उद्देश्य पेटेंट, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क और डिजाइन के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाना है। 2019 में इसकी थीम है reach for gold, intellectual property and sport. तो ये थीम आपको याद रखनी है। इतना आपको इस बौद्धिक संपदा दिवस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस बैंक ने भारत में पहली बार कम ब्याज दर पर ग्रीन कार लोन लॉन्च किया है? जिसका सही ऑप्शन है स्टेट बैंक। हाल ही में भारतीय स्टेट बैंक ने भारत में पहली बार कम ब्याज दर वाला ग्रीन कार लोन लॉन्च किया है। इसका उद्देश्य विद्युत वाहन खरीदने के लिए प्रेरित करना है। इसके अलावा लोन लेने वाले ग्राहक की लोन वापसी में अधिक समय भी दिया जाएगा। भारत ने 2030 तक कुल वाहनों में 30% विद्युत वाहन को शामिल करने का लक्ष्य रखा है और यह लोन भी इसी के अनुकूल है। दोस्तों, अब बात आई है एसबीआई यानी भारतीय स्टेट बैंक की, तो आपको इसके बारे में बता दें एसबीआई का full form State Bank of India होता है। इसकी स्थापना 1 जुलाई 1955 में की गई थी। एसबीआई का हेडक्वार्टर मुंबई में है और एसबीआई बैंक के चेयरमैन हैं रजनीश कुमार। तो दोस्तों, इतना आपको एसबीआई बैंक के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, माइक्रो इंश्योरेंस की समीक्षा के लिए किस समिति का गठन किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है सुरेश माथुर समिति। हाल ही में माइक्रो इंश्योरेंस की समीक्षा के लिए सुरेश माथुर समिति का गठन किया गया है। बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण यानी IRDAI ने इस समिति का गठन किया है। यह समिति माइक्रो इंश्योरेंस उत्पादों की मांग बढ़ाने के लिए सुझाव देगी। इस समिति में 13 सदस्य होंगे। दोस्तों, आपको बता दें सुरेश माथुर IRDAI के पूर्व कार्यकारी निदेशक भी रह चुके हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, बीसीसीआई ने किन खिलाड़ियों के नाम अर्जुन अवार्ड के लिए प्रस्तावित किए हैं? जिसका सही ऑप्शन ये चारों हैं, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी, रविंद्र जडेजा और पूनम यादव। इन चारों खिलाड़ियों को बीसीसीआई ने अर्जुन अवार्ड के लिए प्रस्तावित किया है। दोस्तों, अर्जुन अवार्ड खेल में उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए दिया जाता है। इस अवार्ड की शुरुआत 1961 में की गई थी। अब बात आई है बीसीसीआई की, तो आपको इसके बारे में बता दें, बीसीसीआई का फुल फॉर्म भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड होता है। इसकी स्थापना 1928 में की गई थी। बीसीसीआई का हेडक्वार्टर मुंबई में है और बीसीसीआई के हेड हैं विनोद राय। तो दोस्तों, इतना आपको बीसीसीआई के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन सा देश 2019 के अंत में एग्जिट वीजा सिस्टम समाप्त करेगा? तो इसका सही ऑप्शन है कतर। कतर वह देश है जो 2019 के अंत में एग्जिट वीजा सिस्टम समाप्त करेगा। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन अनुसार कतर 2019 तक विदेशी कामगारों के लिए एग्जिट वीजा समाप्त कर देगा। दोस्तों, अब बात आई है कतर देश की, तो आपको इसके बारे में बता दें, कतर की राजधानी है दोहा, करेंसी है रियाल और कतर के प्रधानमंत्री हैं अब्दुल्लाह बिन नसीर। कतर का नेशनल डे 18 दिसंबर को मनाया जाता है। तो दोस्तों, इतना आपको कतर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस कंपनी पर Madhya Pradesh सहित देश में रोक लगाई गई है? जिसका सही ऑप्शन है जॉनसन एंड जॉनसन। हाल ही में जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी पर Madhya Pradesh सहित पूरे देश में रोक लगाई गई है। इस प्रोडक्ट के बेबी शैम्पू और पाउडर में हानिकारक तत्व होने के कारण Madhya Pradesh सहित देश के सभी राज्यों में बिक्री पर रोक लगाई गई है। साथ ही बाजार से हटाने को कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने आईएसएसएफ वर्ल्ड कप में गोल्ड मेडल जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है अभिषेक शर्मा। हाल ही में अभिषेक शर्मा ने आईएसएसएफ में गोल्ड मेडल जीता है। पहली बार ये फाइनल में पहुंचे थे। इन्होंने 10 मीटर एयर पिस्टल में गोल्ड मेडल जीता है। साथ ही भारत को ओलंपिक कोटा भी दिलाया है। दोस्तों, अब बात आई है आईएसएसएफ की, तो आपको इसके बारे में बता दें, इसका full form international shooting sport federation होता है। आईएसएसएफ की स्थापना 1907 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर मुनिच जर्मनी में है और इसके प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर लिसिन। आईएसएसएफ में मेंबर देश हैं 150। तो दोस्तों, इतना आपको आईएसएसएफ के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत सरकार का ज्ञान अद्वितीय कार्यक्रम किस विश्वविद्यालय में शुरू हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय। हाल ही में भारत सरकार का ज्ञान अद्वितीय कार्यक्रम हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय Madhya Pradesh में शुरू हुआ है। इस कार्यक्रम के तहत यूरोप, अमेरिका सहित अन्य देशों के प्रोफेसर को भारत में किसी विशेष विषय पर लेक्चर देने आमंत्रित किया जाता है। साथ ही ये लेक्चरर वहाँ के शिक्षण पद्धति, आचार सिस्टम, विचार, शोध आदि के बारे में जानकारी देते हैं। दोस्तों, अब बात आई है हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय की, तो आपको इसके बारे में बता दें, हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय की स्थापना 1946 में की गई थी। इसके स्थापना करता है डॉक्टर हरि सिंह गौर। यह Madhya Pradesh के सागर में कॉलेज बसाई गई है। दोस्तों, आपको एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट इस कॉलेज के बारे में बता दें, यह Madhya Pradesh की प्रथम विश्वविद्यालय है। तो दोस्तों, इतना आपको हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में विश्व का सबसे गर्म शहर कौन सा बना है? जिसका सही ऑप्शन है अकोला। अकोला विश्व का सबसे गर्म शहर बना है। यह महाराष्ट्र का एक शहर है। दोस्तों, विश्व के 10 गर्म शहरों में भारत के सब सभी 10 गर्म शहर हैं। वहीं अगर बात करें Madhya Pradesh की, तो Madhya Pradesh का khargone प्रदेश में सबसे गर्म है और देश में दूसरे स्थान पर है। दोस्तों, अकोला का तापमान 47.7 डिग्री है और Madhya Pradesh के khargone तक का तापमान 47 डिग्री है। दोस्तों, अब बात आई है khargone जिले की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट khargone के बारे में बता दें। नवग्रह मंडल और महेश्वरी साड़ियों के लिए प्रसिद्ध है khargone. भारत का पहला मोबाइल बैंक khargone में शुरू किया गया था। Madhya Pradesh में मूंगफली का सर्वाधिक उत्पादन khargone से होता है। कपास अनुसंधान केंद्र khargone में ही स्थापित है। दोस्तों, महेश्वर और मंडलेश्वर ये दोनों शहर नर्मदा के दोनों किनारों पर स्थित हैं, जिस कारण इसे जुड़वा शहर के नाम से भी जाना जाता है। निमाड़ उत्सव नर्मदा नदी के किनारे स्थित महेश्वर में आयोजित किया जाता है। तो दोस्तों, इतना आपको khargone जिले के बारे में याद रखना है। Next question, Madhya Pradesh high court bar association का चुनाव कब होगा? तो इसका सही ऑप्शन है 14 मई। 14 मई को Madhya Pradesh high court bar association के चुनाव होंगे। दोस्तों, अध्यक्ष पद के लिए लोकेश भटनागर, सूरज शर्मा और मोहन सह मैदान में हैं। दोस्तों, आपको बता दें, इस चुनाव की जानकारी चुनाव आयुक्त मनोज द्विवेदी ने दी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में लॉयन क्लब का सर्वश्रेष्ठ अध्यक्ष किसे चुना गया है? जिसका सही ऑप्शन है पवन लॉयन। हाल ही में पवन लॉयन को लॉयन क्लब का सर्वश्रेष्ठ अध्यक्ष चुना गया है। अनूपपुर में आयोजित Lions Club International district conference में सर्वश्रेष्ठ अध्यक्ष चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस महिला ने पुरुष अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में अंपायरिंग की है? जिसका सही ऑप्शन है क्लेयर पोलोसेक। हाल ही में क्लेयर पोलोसेक ने पुरुष अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में अंपायरिंग कर रिकॉर्ड बनाया है। इन्होंने आईसीसी के डिवीज़न टू क्रिकेट लीग में अंपायर अंपायरिंग की है। क्लेयर आईसीसी में सीनियर मैनेजर भी रह चुकी हैं। दोस्तों, इन्होंने पंद्रह अंतर्राष्ट्रीय महिला मुकाबलों में भी अंपायरिंग की है। तो आपको याद रखना है क्लेयर पोलोसेक के बारे में। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर हाजिर होंगे। दोस्तों, आपको बता दें MadhyaPradesh की थर्टी इंपॉर्टेंट डेज से रिलेटेड हमारी एक और सीरीज का तीसरा पार्ट हाल ही में लॉन्च किया गया है। आप इसे जाकर देखें, ये बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है जिसमें हम MadhyaPradesh के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ओल्ड क्वेश्चन और फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स से जुड़े क्वेश्चन भी देते हैं। तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।